हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है Enzyme kinetics. हम सभी जानते हैं कि एंजाइम ऐसे प्रोटीन्स होते हैं जो कि बायोकैटलिस्ट के रूप में एक्ट करते हैं और बायोलॉजिकल प्रोसेस में ये रेट ऑफ रिएक्शन को बदल देते हैं। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि एंजाइम्स के थ्रू हम किसी भी रिएक्शन को गति प्रदान करते हैं। ये एक कैटलिस्ट के रूप में बिहेव करते हैं। Enzyme kinetics एक ऐसी स्टडी है जिसमें कि हम केमिकल रिएक्शंस को स्टडी करते हैं, जो रिएक्शंस ऐसी केमिकल रिएक्शंस की स्टडी करते हैं जो रिएक्शंस एंजाइम जैसे कैटलिस्ट के द्वारा स्टडी की जाती है। तो इस तरह से Enzyme kinetics में जो रिएक्शन रेट है उसको मेजर किया जाता है और जो वेरियस कंडीशंस होती है रिएक्शंस की उन पर क्या इफ़ेक्ट होते हैं उनको इन्वेस्टिगेट एक तरह से Enzyme kinetics में किया जाता है। तो जो एंजाइम रिएक्शंस होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है एंजाइम कंसंट्रेशन के। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि Enzyme kinetics में हम जो कैटालिटिक मैकेनिज्म है एंजाइम की उसको हम स्टडी करते हैं। एंजाइम्स प्रोटीन मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि अदर मॉलिक्यूल्स को मैनिपुलेट करते हैं। The Enzyme kinetics के थ्रू हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पे टारगेट मॉलिक्यूल एंजाइम्स के एक्टिव साइट्स के का साथ बाइंड होके हो जाते हैं और फिर प्रोडक्ट प्रोडक्ट्स में ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं बहुत सारी स्टेप्स के थ्रू, जिसे हम कह सकते हैं एंजाइमेटिक मैकेनिज्म। तो यहाँ पे कर्व्स हमें प्राप्त होते हैं, अप अपवर्ड कर्व और डाउनवर्ड कर्व्स। तो ये हायर रेट्स को और लोअर रेट्स को यहाँ पे ये शो करते हैं। इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये जो मैकेनिज्म है ये सिंगल सबस्ट्रेट सबस्ट्रेट और मल्टीपल सबस्ट्रेट मैकेनिज्म में इसको डिवाइड कर सकते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि Enzyme kinetics एक तरह से एंजाइम कैटलाइज्ड रिएक्शंस की रिएक्शन रेट को स्टडी करता है और ये बताता है कि जो एक्सपेरिमेंटल कंडीशंस में जो चेंजेज होते हैं वो रेट्स को किस तरह से अफेक्ट करते हैं। तो एक स्पेशल फीचर जो है एंजाइम कैटलाइज्ड रिएक्शंस का है वो है सैचुरेशन। जैसे जैसे हम कंसंट्रेशन सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन को हम इंक्रीज करते हैं वैसे वैसे रिएक्शन रेट इंक्रीज होती है और एक ऐसी लिमिट तक पहुँच जाती है जहाँ पे वो रेट ऑफ कंसंट्रेशन पे डिपेंड एक तरह से नहीं करती है। तो इसको एक लिमिटेड रेट के द्वारा शो कर सकते हैं जिसको कि we maximum द्वारा शो किया गया है। यहाँ पे सबसे पहले Leon Leonor Michaelis and Maud Menten ने सबसे पहले एक ऐसे साइंटिस्ट थे जिन्होंने Enzyme kinetics को एक मॉडर्न वे में एक, एक एक्सपेरिमेंटल रूप में समझाया था और इन्होंने सब इन्होंने जो सॉल्यूशन की पीएच है उसको कंट्रोल करके Enzyme kinetics के रिएक्शन मैकेनिज्म को यहाँ पे एक्सप्लेन किया था। जो Enzyme kinetics जो है उसमें फर्स्ट स्टेप में क्या होता है, सबस्ट्रेट एंजाइम के साथ बाइंड होके एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन करता है और फिर रिएक्ट होके रिएक्शन के थ्रू यहाँ पे प्रोडक्ट एंड फ्री एंजाइम का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पे जो जो कंसंट्रेशन है वो इनिशियल एंजाइम कंसंट्रेशन एंड जो कॉम्प्लेक्स की कंसंट्रेशन पे वो डिपेंड करती है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन होती है वो जो होती है वो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो रिएक्शन होती है वो सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन पर डिपेंड कर सक करती है। तो एक तरह से यहाँ पे एंजाइम्स के थ्रू एक स्टोइकियोमेट्रिक कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन होता है और ये कॉम्प्लेक्स का ब्रेकडाउन होता है जब सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन इंक्रीज होती है और जो कि एंजाइम्स के सैचुरेशन के थ्रू होता है। एंजाइम्स की जो कैटालिटिक प्रॉपर्टीज होती है उसको बहुत सारे फैक्टर्स इफ़ेक्ट करते हैं और उसके कारण जो एक्टिविटी होती है एंजाइम्स की वो वो इन्फ्लुएंस हो जाती है। तो ये बहुत सारे फैक्टर्स हैं जैसे कि फिजिकल क्वांटिटीज़ है, टेम्परेचर और प्रेशर है, साथ में केमिकल प्रॉपर्टीज है सॉल्यूशन की जैसे पीएच वैल्यू है और उसकी आयनिक स्ट्रेंथ है और इसी तरह से कंसंट्रेशन है रिलेवेंट सबस्ट्रेट की या को फैक्टर्स एंड इनहिबिटर्स की। तो इस तरह से जो रेट ऑफ रिएक्शंस जो है वो इंक्रीज हो सकती है जैसे जैसे हम टेम्परेचर को इंक्रीज करेंगे। और जो इफ़ेक्ट है एंजाइम्स का वो सबसे ज़्यादा डिपेंड करता है पीएच वैल्यू पर।
जो एक्टिविटी है वो पीएच वैल्यू के अगेंस्ट प्लॉटेड की जाती है और एक तरह से बे, बेल शेप्ड का कर्व हमें यहाँ पे ऑब्टेंड होता है। तो बेल शेप का जो कर्व ऑब्टेंड होता है एक्टिविटी ऑफ पीएच का, वो शो करता है कि जैसे अमीनो एसिड जो है रेजिड्यू होता है with ionizable groups in the side chains, वो आवश्यक होती है कैटलिसिस के, के लिए। तो इस तरह से हम शो देख सकते हैं कि जो पीएच वैल्यू होती है वो हाईली इफेक्टेड करती है रेट ऑफ रिएक्शंस को। इसी तरह से एंजाइम एक्टिविटी जो होती है वो टेम्परेचर पे भी डिपेंड करती है। जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज कर होता है जो एक्टिविटी है वो गति प्रदान करती है और रेट ऑफ रिएक्शन उससे इंक्रीज होती है। और एक टेम्परेचर ऐसा आता है जिस पे कि रेट ऑफ रिएक्शन अनस्टेबल हो जाती है और और फिर नैरो टेम्परेचर एक्टिविटी एक लॉस्ट हो जाती है लगभग with in a narrow temperature. इस स्थिति को हम कह सकते हैं रिजल्ट ऑफ डीनेचुरेशन। तो हम कह सकते हैं कि टेम्परेचर पर भी रेट ऑफ रिएक्शन यहाँ पे डिपेंड करती है। लो फ्रीजिंग टेम्परेचर जैसे लाइपेजेस शो करता है यहाँ पे, तो एंजाइम कैपेबल होते हैं होते हैं आफ्टर हीटिंग पर, मतलब टेम्परेचर को जैसे जैसे इंक्रीज करेंगे वैसे वैसे रेट ऑफ रिएक्शन यहाँ पे इंक्रीज होती जाएगी।